हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 23 नवंबर 2021 के the Hindu के इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे capital on a short fuse rage crime shoot up करके एक न्यूज़ को लेकर एनालिसिस किया गया है कि देश की राजधानी दिल्ली में रेज क्राइम्स का मतलब है किसी चीज़ से आप नाराज़ हो जाना, छोटी-छोटी बातों को लेकर जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हो रही है, एक तरीके से लोगों की हत्या कर दी जाती है, उसको लेकर एक केस स्टडी टाइप में ये न्यूज़ है। Case study in the sense कि इस तरह की इवेंट क्यों हो रहे हैं और यहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स की क्या इसमें एक तरीके से आ, बोल सकते हैं कि ओपिनियन इस पर्टिकुलर इश्यू को लेकर या उनका क्या विचार है। यहाँ पर आप देखेंगे छोटी-छोटी इश्यूज़ को लेकर हत्या कर दी जाती है, जैसे पार्किंग है या जैसे किसी को सिगरेट के पैसे पे करने को इश्यू, लाउड म्यूजिक के पर्सपेक्टिव में, या आ, कार, साइकिल, रिक्शा, इस तरह की छोटे-छोटे इवेंट को लेकर भी लोगों में इस तरह का पेशेंस जो है वो बिल्कुल ख़त्म होता जा रहा है। और छोटी-छोटी बातों को लेकर भी आ, जो क्रिमिनल एक्टिविटी है वो तेज़ी से देश के अंदर इंक्रीज हुई, खासकर दिल्ली जैसे शहर के अंदर, राइट। यहाँ पर ये मेंशन किया गया कि loan patient, even police officer यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि इस तरह के, इस तरीके से पब्लिक के अंदर जो है पेशेंस इन दोनों में कम होता जा रहा है और वो बहुत जल्दबाजी में होते हैं। इवन इस जल्दबाजी का रिजल्ट क्या होता है कि एक दूसरे लोगों की हत्या कर देना, या और ओवरऑल देखेंगे आप छोटी-छोटी बात पर पार्किंग स्पेस अगर हम देखेंगे कि पार्किंग के लिए स्पेस न देना, अगर आप डिस्कशन करें तो सॉर्ट आउट हो सकता है, बट अगर उसके लिए आप किसी की हत्या कर देंगे तो सॉर्ट आउट नहीं हो, वो चीज़ें और ज़्यादा कॉन्फ्लिक्टेड हो जाती है। इसके अलावा इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में समीर पारिक एक साइकेट्रिस्ट है फोर्टिस हेल्थ केयर के अंदर, उनका ओपिनियन ये है कि जिस तेज़ी से लाइफस्टाइल इंक्रीज हुई है, इकोनॉमिक इम्बैलेंस हुआ इन सोसाइटी के अंदर, और जो वर्क प्रेशर का जो लोड है, इन सब चीज़ों ने इस तरह के काम करवाने के लिए लोगों को प्रमोट करते हैं। यानी ये सारी इवेंट जो है साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से भी इन चीज़ों को ऑब्जर्व किया जाना चाहिए। और अगर ये इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि इस तरह के क्राइम्स को रोकना काफ़ी मुश्किल, क्योंकि बहुत ही सडन होता है, यानी एकदम से ही एक मिनट में ये चीज़ें हो जाती है। इसलिए इस तरह की चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि पेशेंस को कैसे हम लोग इंक्रीज़ कर सकते हैं। और अगर ये साइकेट्रिस्ट इश्यूज़ है तो क्या देश भर में मेडिकल, अगर मेंटल हेल्थ के केयर की अगर हम बात करते हैं तो उसको इंक्रीज़ करने की रिक्वायरमेंट है। मेंटल हेल्थ केयर एक ऐसा सब्जेक्ट जिस पर बहुत कम बातचीत की जाती है, लेकिन आज के टाइम पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मेंटल हेल्थ केयर। इसके राइट हैंड साइड में एक न्यूज़ है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं क्योंकि ये टॉपिक कंटिन्यू चल रहा है। और यहाँ पर सिंपली एक बात बताई गई कि सुप्रीम कोर्ट हियर करेगी मुल्ला पेरियार डैम, जो कि केरला और तमिलनाडु के बीच में एक डिस्प्यूटेड एरिया है। Disputed area in the sense कि दोनों के बीच में डिस्प्यूट डैम है, इसके बीच में इसकी पानी की क्वालिटी एक तरीके से क्वांटिटी को लेकर हो या पानी के रिलीज को लेकर या डैम की सिक्योरिटी को लेकर, दोनों स्टेट में इस ये बहुत पुराना एक डैम है, 126 ईयर ओल्ड एक डैम, मुल्ला पेरियार डैम। और इसमें क्योंकि बारिश के टाइम पे इसकी इसके अंदर इसकी सेफ्टी को लेकर, इसकी मेंटेनेंस को लेकर कई सारे क्वेश्चन हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर पिटीशन फाइल करी गई है। उसी केस में सुप्रीम कोर्ट 10 दिसंबर 2021 को जो है इस पूरे इशू को, इस केस को सुनेगी और इसके बारे में अपना ओपिनियन देगी। देखिए, डैम की सेफ्टी या मेंटेनेंस को लेकर हो या लोगों की जो आसपास लोग रहते हैं उनकी सेफ्टी को लेकर हो, डेफिनेटली एक हियरिंग किया जाना चाहिए, प्रॉपर एनालिसिस किया जाना चाहिए। तमिलनाडु गवर्नमेंट ये बोलती है कि यहाँ पर हाइड्रोलॉजिकली, स्ट्रक्चरली और सिस्टमिकली ये सेफ डैम है, राइट। लेकिन केरला में, केरला के कई सारे लोग ये मानते हैं कि ये इसका जो डैम की सेफ्टी है उसको इंश्योर करिए, इसमें पानी इतना ज़्यादा ना हो कि वो आसपास के लोगों को डैमेज करे। डैम का होना इम्पोर्टेंट है, बट डैम में अगर हम देखेंगे एक, एक लिमिट से ज़्यादा क्वांटिटी का पानी हम उसमें रिलीज़ करेंगे, उसमें स्टोर करेंगे तो डेफिनेटली वो डैमेज होने का खतरा रहता है और वो सिक्योरिटी थ्रेट भी आसपास के लोगों के लिए बन सकता है। इसको लेकर दोनों स्टेट में पानी कितना होना चाहिए इसको लेकर डिबेट है और एक तरीके से आर्ग्यूमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरह के टॉपिक जो होते हैं जैसे मुल्ला पेरियार डैम है या क्योंकि साउथ इंडिया बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो हिल्स हो, माउंटेन हो, नेशनल पार्क, टाइगर रिजर्व या बायोस्फीयर रिजर्व, किसी भी पर्सपेक्टिव में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इवन रिवर्स कौन सी है मेजर वहाँ पे, राइट हैंड लेफ्ट हैंड से ट्रिब्यूटरीज कौन सी है, सवाल आपको कई एंगल्स में कई एरिया के अंदर जो है वो पूछे जा सकते हैं, पॉसिबिलिटी हाई रहने वाली है। तो जब भी इस तरह की टॉपिक न्यूज़ में आए जैसे मुल्ला पेरियार डैम, इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन को कवर करिए, उसको देखिए कहाँ पर उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन और इसके आसपास क्या मुल्ला पेरियार डैम के आसपास कोई नेशनल पार्क, कोई टाइगर रिजर्व या बायोस्फीयर रिजर्व है तो उसको लोकेट करिए, उसको सर्च करिए। इसके बाद बात करेंगे एडिटोरियल पार्ट पर। एडिटोरियल में तीन एडिटोरियल जो हम डिस्कस करेंगे वो है, पहला आर्टिकल होगा फॉलिंग शॉर्ट करके, ये जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के अंदर जो एक टॉपिक काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन किया जा रहा है, पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल, उसको लेकर एक एडिटोरियल है। इसके अलावा सेकेंड एडिटोरियल जो है बिहार के बारे में केस स्टडी करी गई है कि बिहार आज तक इतना डेवलप क्यों नहीं हो पाया, क्या इश्यूज है, उसको लेकर एक आर्टिकल डिस्कस करता है। और पेज नंबर सेवन पे एक एडिटोरियल है वो हम डिस्कस करेंगे फर्टिलाइजर पॉलिसीज़ को लेकर। तीनों एडिटोरियल एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो आर्टिकल है जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के अंदर एक बिल काफ़ी दिनों से पेंडिंग था और जिसको लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट एंड आर्ग्यूमेंट थी। Ministry of electronic and information टेक्नोलॉजी ने 2018 में एक एक्सपर्ट कमेटी थी, जस्टिस श्री कृष्णा कमेटी, उनके रिकमेंडेशन पर एक बिल पार्लियामेंट में लेकर आई, लेकिन 2019 में ये बिल चला गया जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जो कि सेटअप करी गई थी इस बिल को स्क्रूटनाइज करने को लेकर, personal data protection bill, right, 2019। अब दो साल से ऊपर हो चुके हैं इस पूरे प्रोसीजर को लेकर, और जस्टिस श्री कृष्णा कमेटी ने एक तरीके से जो रिकमेंडेशन करी थी इस बिल के अंदर, उसी चीज़ को लेकर, क्योंकि एक हिस्टोरिकल जजमेंट आपको देखने को मिलेगी case Puttaswamy versus Union of India case में, जिसमें राइट टू प्राइवेसी को बोला गया कि ये फंडामेंटल राइट होगा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, राइट। डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी के जो चेयरपर्सन है या दूसरे मेंबर्स, उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा इश्यूज भी इस पूरे सिनेरियो में देखने को मिले। 2018 का जो ड्राफ्ट बिल है ये अलाउ करता था जुडिशियल ओवरसाइट को, लेकिन 2019 में जो बिल आया वो बेसिकली एग्जीक्यूटिव ओवरसाइट करता है, यानी गवर्नमेंट का एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में जो 2019 का बिल है इसमें मेंबर जो है उनके बीच में थोड़ा सा इश्यूज भी है कंसेंट को लेकर। जैसे कांग्रेस के एक तरीके से राज्यसभा मेंबर है जयराम रमेश साहब, इनका ये मानना है कि इस बिल में गवर्नमेंट जो है वो एक तरीके से रीजनेबल प्रोसेसिंग को लेकर या इसके नेसेसरी सेफगार्ड को लेकर इंश्योरमेंट नहीं देती या फेयर तरीका नज़र नहीं आता, इसलिए वो इसके अगेंस्ट कुछ न, इनका एक ओपिनियन है, कंसेंट है। इसके अलावा उनके पॉइंट ये कि पब्लिक ऑर्डर के पर्सपेक्टिव में और सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट के पर्सपेक्टिव में क्या हम यूरोपियन स्टैंडर्ड को लागू कर सकते हैं। जैसे अक्टूबर 2021 में ग्लोबल प्राइवेसी असेंबली के अंदर भी इस बारे में डिस्कशन किया गया। दूसरा, यूरोप का काफ़ी इंपॉर्टेंट एक लॉ है जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन, वो एक तरीके से वायबल है, इस तरह के एग्जाम्पन एग्जाम्पशंस पर बात करता है। आने वाले टाइम में इसमें कई सारे इश्यूज हैं कि एक तो डेटा प्रोटेक्शन को लेकर, क्योंकि डेटा का ओवरसाइट किया जाएगा राइट टू प्राइवेसी के पर्सपेक्टिव में, और क्या इंडिविजुअल जो प्राइवेसी होता है उसकी मिसयूज़ की पॉसिबिलिटी रहती है स्टेट के पर्सपेक्टिव में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसको लेकर एक डिबेट और आर्ग्यूमेंट है। जैसे ही ये बिल पार्लियामेंट में होगा या पार्लियामेंट के सेशन में रीइंट्रोड्यूस किया जाएगा, आपको पता चलेगा ये कितना डिबेटेबल टॉपिक है जिसको लेकर और ज़्यादा हम लोग जानेंगे जब ये बिल प्रेजेंट किया जाएगा इसका ओरिजिनल फॉर्म में, और उसके बाद पढ़ेंगे इसके अंदर क्या ओपिनियन होगा। इसके अलावा यूरोपियन यूनियन, जापान और यूके, ये कंट्रीज भी कोशिश कर रही है अपने तरीके से अपने लॉज को इम्प्लीमेंटेशन करने की, लेकिन भारत अपने तरीके से, यानी भारत में इस तरह के सब्जेक्ट को काफ़ी सेंसिटिव माना जाता है, इसलिए ट्रांसपेरेंसी, डेटा सब्जेक्ट राइट और इंडिपेंडेंट ओवरसाइट, इफेक्टिव रेमेडीज और रीएड्रेस टू इंडिविजुअल, ये सारी चीज़ों को भी ध्यान रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइनली ये बिल अभी पार्लियामेंट के अंदर जाएगा।
और मिनिस्टर साहब इसको रीइंट्रोड्यूस करेंगे। उसके बाद हम इसके पर्सपेक्टिव क्या ओपिनियन है, क्या इस बिल के अंदर मेंशन किया गया उसके बारे में पढ़ेंगे और डिबेटेबल टॉपिक क्यों है उनके बारे में भी पढ़ेंगे, राइट। इसके अलावा इस पेज पे आपको जो सेकंड एडिटोरियल मिलेगा वो है Bihar rebid for glory is within the realm of possibility. क्या बिहार की ग्लोरी का रीजन है? और बिहार में अगर आप बिहार के बारे में केस स्टडी करेंगे, ये आर्टिकल बिहार के जो बच्चे हैं जो एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें बताई गई, इसको नोट कर लेना। रिसेंट में आपने ज़रूर सुना होगा बिहार से UPSC के जो टॉपर है शुभम कुमार, वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहे, उनका वेलकम किया गया। और जो स्वाभाविक सी बात है कि इतने सालों के बाद बिहार से कोई UPSC का टॉपर बनाए। इनके अलावा ये सारी चीज़ें हैं, हम बहुत खुश हुए कि बिहार से एक व्यक्ति, एक बच्चा जो टॉपर बना। लेकिन recently Reserve Bank of India की रिपोर्ट पब्लिश हुई, economic statistics including GDP for state from 1997 से लेकर अब तक जीडीपी में किस तरीके से ग्रोथ करी, उसमें बिहार की जो रैंकिंग है वो ज़्यादा खुश करने वाली नहीं, काफ़ी पीछे आपको नज़र आएगा और एक ह्यूज गैप आपको नज़र आता है। जैसे पर कैपिटा इनकम की अगर हम बात करते हैं तो बिहार की पर कैपिटा इनकम थी करंट प्राइसेस पर 1997, अ, 98 में 4000 के आसपास, राइट। और 2019-20 में ये हो गई है 45,071। आपको इंक्रीज डेफिनेटली नज़र आता है, बट नेशनल एवरेज में ये केवल 31.58% से 33.58, केवल 2% इसमें इंक्रीज हुआ है। यानी नेशनल एवरेज पर अगर कोई व्यक्ति 100 रुपये एक नेशनल एवरेज है तो यहाँ पर केवल 33.58 है, राइट। तो 22 सालों में इतना इंप्रूवमेंट हुआ है, राइट। इसके अलावा गोवा के अगर आप पर कैपिटा इनकम की बात करेंगे, 1997 से 98, 98 में 8 टाइम थी, अब 10 गुना हो चुकी है बिहार की कंपेयर में। सिक्किम भारत का सेकंड रिचेस्ट स्टेट है as per per capita. Per capita मतलब होते हैं प्रति व्यक्ति आय के हिसाब से गोवा के बाद दूसरा अमीर राज्य भारत का है सिक्किम, राइट। इसके बाद बात करेंगे 1997 से 98 में यहाँ पर काफ़ी इंक्रीज। इवन अगर आप केरला, महाराष्ट्र इन स्टेट्स की भी बात करेंगे, ये भी बिहार से काफ़ी आगे नज़र आएंगे इन टर्म ऑफ जीडीपी। इनके अलावा अगर आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करते हैं, नीति आयोग ने अभी एक रिपोर्ट रिलीज करी जिसके अंदर बिहार की रे-, का जो, का जो स्कोर है वो 52 आउट ऑफ 100 है और एवरेज की अगर हम बात करते हैं वो 66 है। इसका मतलब ये है कि ये लास्ट स्टेट नज़र आता है डेवलपमेंट के पर्सपेक्टिव से। केरला ने टॉप रैंक हासिल किया, 75 स्कोर किया, 75 और 52 में ह्यूज गैप है, 23 डिजिट का जो गैप है ये ह्यूज गैप क्रिएट करता है। आखिर बिहार इतना ज़्यादा पीछे कैसे हो गए, क्या रीज़न है बिहार के एक तरीके से आ, हम बोलते हैं कि एक डेवलपमेंट न होने के, अंडर डेवलपमेंट होने के या नॉन डेवलपमेंट के। इसके अलावा यहाँ पर हिस्टोरिकली बात बताएगी कि मौर्यन ईरा हो या गुप्ता एजेस के अंदर बिहार वो स्टेट था, वो जगह थी जहाँ पर माना जाता था कि यहाँ पर अगर डोमिनेंस हो जाती है तो पूरे देश के अंदर डोमिनेंस हम लोग हासिल कर सकते हैं, खासकर जो पाटलिपुत्र आज, आज जिसको पटना बोलते हैं उस एरिया की अगर हम बात करते हैं तो।
ग्लोरी थी, ग्रैंड्योर था, नॉलेज, वेल्थ सब के लिए जाना जाता था बिहार। लेकिन आयरनी ये है कि आने वाले टाइम में आज़ादी के बाद चीज़ें जो है वो इतनी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं हुई। एमपी एमएलए जो कि लीड करते हैं या यहाँ के सीएम, यहाँ की गवर्नमेंट जो लीड करते हैं, उनकी एक इम्पोर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। लेकिन एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स के अकॉर्डिंग बिहार के 68% जो न्यूली इलेक्टेड एमएलए हैं उनके अगेंस्ट क्रिमिनल चार्जेज है। 51% ऐसे जिनके अगेंस्ट सीरियस चार्ज है, जो रेप और मर्डर के केसेस देखने को मिलेंगे, राइट। इनके अलावा अगर हम देखेंगे 3900 एमएलए अब जो देश के अंदर है उनमें 40% के अगेंस्ट क्रिमिनल चार्ज है और 26% ऐसे एमएलए देश के अंदर जहां पर सीरियस क्राइम है, जिसमें रेप, मर्डर इस तरह के क्राइम क्राइम जो उनके अगेंस्ट रजिस्टर है। 2015 में 58% एमएलए क्रिमिनल केसेस थे और 40% सीरियस थे। 2014 में जो लोकसभा बनी थी उसमें 50% एमपी बिहार के जो थे उनके अगेंस्ट सीरियस क्रिमिनल चार्जेस जो है वो एक तरीके से रजिस्टर थे। इस कॉन्टेक्स्ट में जो देश को लीड करता, जो बिहार को लीड करेंगे, अगर उनके अगेंस्ट इतने सीरियस चार्जेस है तो डेफिनेटली ये सीरियस इशू भी है। और अगर इस कॉन्टेक्स्ट में किस कितना डेवलपमेंट हो पाएगा ये अपने आप में क्वेश्चन मार्क है। इसके बाद बात करते हैं लिबरलाइजेशन ईरा की। 1990 में एक एलपीजी यानी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की जो प्रक्रिया शुरू हुई उन सब में बिहार कैसे पिछड़ गया। तीन रीज़न बताए गए यहाँ पर, साइंटिफिक रीज़न मान लीजिए या आप बोल सकते हैं प्रैक्टिकल रीज़न। पहला, बिहार जो एक लैंडलॉक्ड ज्योग्राफी है। अगर आप देखेंगे बिहार की जो ज्योग्राफिकल लोकेशन वो लैंडलॉक्ड ज्योग्राफी है। पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर और पुअर गवर्नेंस। देखिए लैंडलॉक्ड होना अपने आप में एक तरीके से आ, बोल सकते हैं कि यही केवल एक वजह नहीं होती, बल्कि पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर और पुअर गवर्नेंस, इन तीनों ने मिलकर डेफिनेटली जो डेवलपमेंट होना चाहिए उसको लेकर डेवलपमेंट नहीं हुआ। इसीलिए बिहार कई बार बोलता है कि भाई स्पेशल स्टेटस हमें दिया जाए। सेंट्रल गवर्नमेंट क्यों मना करती है बिहार को स्पेशल स्टेटस देने को लेकर कि यहाँ पर तीन रीजन जो होने चाहिए वो नहीं, क्राइटेरिया को ये फुलफिल नहीं करता। हिली टेरेन होना चाहिए, यानी यहाँ पर एक तरीके से हिली एरिया होना चाहिए, लो पॉपुलेशन डेंसिटी होनी चाहिए और साइजेबल ट्राइबल पॉपुलेशन होनी चाहिए। यानी एक तरीके से इतनी अमाउंट कम से कम ट्राइबल पॉपुलेशन की हो जिसको लेकर हम लोग क्वालिफाई कर पाए। तो उन सब क्राइटेरिया के बेसिस पर बिहार जो है फिट नहीं बैठता। लेकिन बिहार के अगर आप क्राइटेरिया को ऑब्जर्व करेंगे तो ये उन स्टेट में से जो कि देश के सबसे गरीब राज्यों में से एक है, तो अगर उस क्राइटेरिया पर देखें तो बिहार को स्पेशल स्टेटस दिया जाना चाहिए। फोर्टी एमपी अगर पॉलिटिकल पार्टी से एफिलिएशन को छोड़ के अगर एक साथ काम करेंगे तो डेफिनेटली स्पेशल कैटेगरी स्टेटस या उनको एक इकोनॉमिक पैकेज की तरह डेवलपमेंट को लेकर देखा जा सकता है। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, इंप्रूवमेंट हुआ है, ऐसा नहीं कि बिहार के अंदर इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है।
इस टाइम देश की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो 1102 बिहार के अंदर है, राइट। इसके अलावा यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी हो, हेल्थ केयर सेक्टर हो, उसके अंदर इम्प्रूवमेंट हुआ है। ऐसा नहीं है कि इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ, एजुकेशन में इम्प्रूवमेंट हुआ है, बट अगर आप कंपेयर करेंगे देश के अलग राज्यों से, यहाँ पर आपको, अ, कम नज़र आएगा। जैसे आप महाराष्ट्र, तमिलनाडु, हरियाणा, पंजाब, इन स्टेट से अगर आप कंपेयर करेंगे बिहार को इंफ्रास्ट्रक्चर में, एजुकेशन में या हेल्थ सेक्टर में, तो आपको पीछे नज़र आएगा। बैक, एक तरीके से यहाँ पर बैकवर्डनेस नज़र आई as compare to एजुके, as compare to this state, right. इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे एमपी और एमएलए की जो, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए थी वो नहीं हुई, इसलिए पॉलिटिकल रिफॉर्म्स की भी रिक्वायरमेंट है कि जो राइट रिप्रेजेंटेटिव को हम लोग चुने, राइट पॉलिसी प्रायोरिटीज हो और इम्प्लीमेंटेशन करे इस तरह का एनवायरनमेंट को। जैसे भगवत गीता के अंदर बोला गया है, whether a leader, whatever a leader does so do other people, यानी जो व्यक्ति खुद करता है वो दूसरे भी करते हैं। तो एक लीडर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो लीडर अच्छा होगा तो, अ, लोगों भी उसको फॉलो करेंगे। इसके अलावा obviously the quality score of elected leaders has to improve if development and income grades of Bihar are to improve. अगर हमें, अ, बिहार के अंदर डेवलपमेंट और इनकम ग्रेड को इंक्रीज करना है तो हमें अपने लीडर्स की क्वालिटी को भी इंक्रीज करना पड़ेगा। ये था इस आर्टिकल का कंक्लूजन। इसके बाद पेज नंबर सेवन पे जो आर्टिकल लिखा गया हुआ है रिफॉर्मिंग द फर्टिलाइजर सेक्टर करके जो टाइटल दिया गया है, इसके बारे में पढ़ेंगे। In order to address the multiple goals of fertilizer policy, India needs to work on four key area. चार इंपॉर्टेंट इश्यूज पर बात करेंगे। देखो आर्टिकल बहुत लंबा है, इतने लंबे आर्टिकल में दो चीज़ें होंगी, हम मेन पॉइंट्स को ही, अ, कंक्लूड करेंगे इसमें। सबसे पहले आप देखेंगे कि फर्टिलाइजर सेक्टर के अंदर रिफॉर्म क्यों करना है, राइट। उसके पीछे यहाँ पर वजह बताएगी। 1991 में जब देश के अंदर इकोनॉमिक रिफॉर्म शुरू हुआ था, उस टाइम फर्टिलाइज़र को इस तरीके से बैलेंस करने के लिए एक फर्टिलाइज़र सब्सिडी बिल जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया था, और एन पी के यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस और, अ, पोटेशियम, इनके बीच में एक बैलेंस को एस्टेब्लिशमेंट करना ताकि, अ, वाटर को जो है रिड्यूस कर पाए, क्योंकि अगर ये बहुत ज़्यादा यूज़ होगा तो पानी की डिमांड बढ़ेगी, एयर पोल्यूशन को रोक पाए और most, uh, sorry, water and air pollution को रोक पाए, जो कि फर्टिलाइज़र जैसी यूरिया जैसी फर्टिलाइज़र की वजह से होता है। आपको पता है कि फर्टिलाइज़र एक ऐसा टॉपिक है जो कि एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत ही सेंसिटिव माना जाता है, क्योंकि भारत की आज भी बड़ी अमाउंट जो है, बड़ी आबादी एग्रीकल्चर सेक्टर में रिलेटेड है। अगर थोड़ा सा भी चेंज होता है तो उसका काफ़ी ज़्यादा विरोध भी होता है। और ये खासकर आप देखेंगे हरियाणा, पंजाब, वेस्टर्न यूपी एरिया में, इसका रीज़न ये है ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड इनकी डिमांड बहुत तेज़ी से बढ़ी है। और इसलिए अगर आप हरियाणा, पंजाब और वेस्टर्न यूपी से बिलोंग करते होंगे, राजस्थान से बिलोंग करते होंगे, तो रिसेंट में क्राइसिस हो गया था, डीएपी क्राइसिस। डीएपी की शॉर्टेज हो गई थी, मिल नहीं रहा था और ब्लैक मार्केटिंग होनी शुरू हो गई थी। और इसके अलावा 1991-92 में अगर आप देखेंगे फर्टिलाइज़र को लेकर एक सब, क्योंकि जो फर्टिलाइज़र यूरिया, डीएपी इन पर सब्सिडी दी जाती है, अगर आप इनको एक्चुअल प्राइस में देखेंगे तो इनकी अमाउंट बहुत ज़्यादा होगी।
इसीलिए जब भी सब्सिडी को हटाने का प्रयास किया जाता है तो उसके बाद क्या होता है कि विरोध होता है, प्रोटेस्ट होता है और वापस रोल बैक लेना पड़ता है। जैसे डीएपी का ही कॉन्टेक्स्ट बात करते हैं, डीएपी की अगर आप करंट प्राइस देखेंगे तो ये लगभग बारह सौ, साढ़े बारह सौ के आसपास आपको मिलेगा और इससे पहले ये डबल कर दिया गया था, यानी इसकी सब्सिडी को ख़त्म कर दिया गया था, बाद में वापस रोल बैक करना पड़ा। अब बात क्यों हो रही है इसके ऊपर कि क्यों इसमें रैशनलाइजेशन करने की रिक्वायरमेंट है। जो एनपीके के बीच में जो रेशियो होना चाहिए था वो रेशियो नहीं है, यानी फोर टू वन का जो होना चाहिए था अब ये इनबैलेंस हो चुका है, इसलिए करना ज़रूरी है। और चार की पॉइंट अगर हम बात करें 2021-22 में जो फर्टिलाइज़र सब्सिडी है वो 79,530 करोड़ यानी 80,000 करोड़ के आसपास जो सब्सिडी केवल फर्टिलाइज़र पर है। दूसरा, हमारी डिपेंडेंस बहुत ज़्यादा इंपोर्ट पर, ये फर्टिलाइज़र हम प्रोड्यूस नहीं कर रहे, ये इंपोर्ट कर रहे हैं मोस्टली। इस कॉन्टेक्स्ट में हमारे लिए ज़रूरी है कि न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी को बैलेंस किया जाए, उसको लेकर एक तरीके से इस तरह की पॉलिसी बनाई जाए जिसमें हम लोग एक बैलेंस करें सब्सिडी के पर्सपेक्टिव में या इसके यूटिलाइजेशन के पर्सपेक्टिव में, इसके यूज़ के पर्सपेक्टिव में। तो इन्होंने जो फोर की एरिया बताया कि चार सेक्टर जिन पर हम काम कर सकते हैं। पहली बात बताया गया कि हमें सेल्फ रिलायंट होना पड़ेगा, कि इंपोर्ट पर हमारी डिपेंडेंस को कम करना पड़ेगा इंटरनेशनल प्राइस के एक तरीके से, क्योंकि हाई वोलेटाइल होता है। इसके अलावा हम अपने एक तरीके से लोकल लेवल पर गोरखपुर, सिंदरी, बरूनी, तलचर, रामगुंडम, इस तरह की जगह पर पब्लिक सेक्टर को और ज़्यादा प्रमोट कर सकते हैं। सेकंड, हमें N B C N B S model को इम्प्रूवमेंट करना पड़ेगा, न्यूट्री न्यूट्रिएंट बेस्ड जो सब्सिडी होती है उसको यूरिया में, और इसको रैशनलाइजेशन करने की रिक्वायरमेंट है ताकि क्रॉप्स के प्राइसेस के हिसाब से इसको एडजस्टमेंट किया जा सके इसके डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर, यानी इसको हमें रैशनलाइजेशन करने की रिक्वायरमेंट है। थर्ड जो है, हमें अल्टरनेट सोर्स डेवलपमेंट करने पड़ेंगे न्यूट्रिशन के, जो नॉन केमिकल है, फर्टिलाइज़र है, जैसे अगर आप देखेंगे बायो फर्टिलाइज़र है, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है, इस तरह के फर्टिलाइज़र के थ्रू हम लोग डेवलपमेंट कर सकते हैं, उनको जो प्रमोट कर सकते हैं। और फाइनली हमें फर्टिलाइज़र को इम्प्रूवमेंट करने, उसकी एफिशिएंसी को इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। जैसे रिसेंट में इफ्को द्वारा, इफ्को एक कंपनी है जो कि फर्टिलाइज़र एरिया के अंदर काफ़ी फेमस है, अगर आप इफ्को सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। नैनो यूरिया पैकेट जो है उनके थ्रू हम लोग इनको प्रमोट कर सकते हैं। और इन सब चीज़ों का इम्पैक्ट क्या होगा, देखो इन सब चीज़ों का अगर आप देखेंगे, एक तो प्रोडक्टिविटी ऑफ एग्रीकल्चर वो इंक्रीज होगी, क्लाइमेट चेंज को मिटिगेट कर सकते हैं, अल्टरनेट प्रोवाइड करेंगे अगर हम केमिकल फर्टिलाइज़र का तो ये बेनिफिट करेगा, और फिस्कल इम्पैक्ट जो होता है फर्टिलाइज़र सब्सिडी का आने वाले बजट्स में उस पर भी इसका असर जो है वो देखने को मिलेगा। यानी फर्टिलाइज़र सेक्टर को अगर हम रैशनलाइजेशन कर देते हैं तो इसका ओवरऑल इम्पैक्ट जो होगा वो अलग-अलग एरिया, यानी अलग-अलग डाइवर्स एरियाज़ के अंदर इसका इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा।
इसके बाद पेज नंबर एट पे दो तीन न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले इंडिया और यूएस के बीच में जो ट्रेड टाई है उसको लेकर डिस्कशन किया गया। यूनाइटेड स्टेट के जो ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव है उन्होंने कुछ इश्यूज़ को रेज किया और भारत और यूएस के बीच में किन एरियाज़ के अंदर जो है डेवलपमेंट को लेकर काम किया जा सकता है उनके बारे में भी डिस्कशन किया। यहाँ पर आप देखेंगे यूएस की जो ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव है कैथरीन टाई, ये इंडिया के अंदर आई और भारत में union minister of commerce and industry Piyush Goyal साहब से इन्होंने बातचीत करी और कई सारे इश्यूज़ को लेकर इन्होंने क्वेश्चन एक तरीके से इश्यूज़ को रेज किया, मुद्दों को उठाया, जिनमें अगर आप यहाँ पर आप देखेंगे कि इश्यूज़ में अगर हम देखेंगे तो मार्केट एक्सेस रिस्ट्रिक्शन को लेकर है, हाई टैरिफ्स को लेकर है, अनप्रिडिक्टेबल रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है या रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड मेजर है, जो इश्यूज़ है दोनों के बीच में, यानी इंडिया और यूनाइटेड स्टेट के बीच में ट्रेड डिस्प्यूट के ये रीजन्स हैं। इनके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि भारत और यूएस जो अलग अलग एरियाज़ के अंदर डेफिनेटली काम कर सकते हैं। इनमें इन्होंने भारत में जो लेबर और एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर है भूपेंद्र यादव साहब से बातचीत करी और जो इश्यूज उसको सॉर्ट आउट को लेकर डिस्कशन दोनों के बीच में भी हुआ। अगर यहाँ पर बात करें कि इंडिया और यूएस के बीच में किन एरियाज़ पर काम किया जा सकता है आने वाले टाइम में, तो उसको लेकर यहाँ पर बताया गया कि अगर हम यहाँ पर आप देखेंगे कि एक ह्यूज पोटेंशियल है ग्रोथ का दोनों कंट्रीज़ में, डिजिटल इकोनॉमी हो, सर्विसेज हो, हेल्थ रिलेटेड ट्रेड हो और इवन इवन एग्रीकल्चर एरियाज, यानी अगर हम अपने ट्रेड रिलेशन को बेस्ट बनाएंगे या इसमें इंप्रूवमेंट करेंगे तो अलग अलग एरियाज़ के अंदर भी ये काम किया जा सकता है। तो डेफिनेटली इसको लेकर इंपॉर्टेंट है। इवन भारत और यूएस के बीच में जो इश्यूज़ है जैसे climate change, sustainability, vulnerable supply chain, इन सब को ध्यान में रखते हुए इंडिया और यूएस के रिलेशन को कैसे स्ट्रेंथन किया जा सकता है, इसको लेकर भारत और यूएस के जो ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव है उनके बीच में डिस्कशन हुआ, या भारत के जो ट्रेड एंड कॉमर्स मिनिस्टर है और यूएस के ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव है इनके बीच में डिस्कशन यहाँ पर हुआ और इश्यूज़ को लेकर यानी जो कुछ क्वेश्चन है वो भी सवाल पूछे गए और दोनों के बायलेटरल रिलेशन को लेकर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। UPSC की अगर आप ट्रेंड को थोड़ा ऑब्जर्व करेंगे पिछले कुछ सालों में मेंस में खासकर UPSC जो क्वेश्चन का स्टाइल है वो है बायलेटरल में इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से पूछे जाने लगे या पर्टिकुलर एरिया पर पूछे जा सकते हैं। जैसे इंडिया और चाइना के बीच में एक तरीके से बायलेटरल ट्रेड या इकोनॉमी को लेकर सवाल हो सकता है, इंडिया और जैसे रूस है उसके बीच में DEFENCE को लेकर हो सकता है, यानी पर्टिकुलर सेक्टर पर आपको स्पेसिफिक पूछा जा सकता है क्वेश्चन, इस तरह की पॉसिबिलिटी भी आपको देखने को मिलेगी। इसके ठीक राइट हैंड साइड एक न्यूज़ है और रिसेंटली नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की एक मीटिंग हुई थी जिसमें एट कंट्रीज़ के पार्टिसिपेंट जो है उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, जिनमें ईरान, पांच सेंट्रल एशियन कंट्री, रशिया और इंडिया के पार्टिसिपेंट थे जो इंडिया के अंदर आए थे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र में। उसमें भारत ने डिसीजन लिया था कि भारत अफगानिस्तान को ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर जो है वो वीट यानी गेहूं भेजेगा। उसको लेकर पाकिस्तान ने, क्योंकि ये जो गेहूं भेजा जाएगा वो भेजा जाएगा पाकिस्तान वाले रूट से, तो उन्होंने परमिशन दे दी। तो उन्होंने finally Pakistan to allow wheat transit to Afghanistan. तो इंडिया का असिस्टेंट होगा ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस जिसको लेकर भारत ने लगभग 50,000 मीट्रिक टन जो है वो गेहूँ वहाँ पर भेजा जाएगा। ये कमिटमेंट हमने किया था नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की अभी मीटिंग हुई थी उसके अंदर डिसीजन लिया था और ये फाइनली कंप्लीट हो रहा है। क्योंकि जब ये सवाल पूछे गए कि इतना डिले क्यों हो रहा है, पाकिस्तान परमिशन नहीं दे रहा, दूसरा अल्टरनेट रूट क्या हो सकता है कि अगर पाकिस्तान परमिशन नहीं देगा तो एक रूट हो सकता है चाबहार वाला, उसको लेकर अभी कोई जो कमेंट है वो नहीं किया गया भारत की जो फॉरेन मिनिस्टर उसकी तरफ से। यहाँ पर एक न्यूज़ दी गई है काफ़ी इंपॉर्टेंट, अगर आप DEFENCE एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं। अच्छा, ये न्यूज़ डिस्कस करने से पहले अगर आप DEFENCE एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप DEFENCE एग्जामिनेशन की तैयारी नहीं भी कर रहे हैं तब भी आपको ये बताना कि DEFENCE में कौन से अवार्ड, अगर सीक्वेंस देखेंगे DEFENCE में सबसे ऊपर कौन सा अवार्ड आता है, इस तरीके से आप सीक्वेंस में लिखिए कि कौन कौन से अवार्ड DEFENCE में वन टू थ्री पोजीशन को होल्ड करते हैं। जैसे अगर भारत में बात करें, भारत रत्न सिविलियन सेक्टर के अंदर सिविलियन एरिया में सबसे इंपॉर्टेंट एक तरीके से हाईएस्ट अवार्ड है। तो इस तरीके से आपको सीक्वेंस बनाना है DEFENCE एरिया के अंदर। तो यहाँ पर मेंशन किया गया कि सेपर जो है प्रकाश जाधव साहब को उनको मिला है कीर्ति चक्र पोस्टथमसली, यानी उनकी एक तरीके से डेथ होने के बाद या वो शहीद हो गए तो उनके बाद उनको ये अवार्ड दिया गया। इसके अलावा ग्रुप कैप्टन अभिनंदन को वीर चक्र से सम्मानित किया गया। तो ये अवार्ड वीर चक्र, कीर्ति चक्र, इन अवार्ड्स को आपको सीक्वेंस में लगाना है कि कौन सा अवार्ड जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहले नंबर पे आएगा, फिर सेकंड, फिर थर्ड, और किन एरियाज़ में दिया जाता है, क्योंकि इनको लेकर एक कंडीशंस होती है कि पर्टिकुलर कंडीशन की वजह से अवार्ड जो है वो दिया जाता है। तो ये गैलेंट्री अवार्ड दिए गए प्रेसिडेंट साहब ने। यहाँ पर पूरी लिस्ट आपको मिलेगी अगर किसी और व्यक्ति को दिया गया है। मेनली दो है जिसको, जिसके बारे में डिस्कशन किया गया है। इसके बाद पेज नंबर 11 यानी वर्ल्ड अफेयर का जो सेक्शन है उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो डिस्कस करेंगे उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आसियान और चाइना के बीच में समिट हुई। आसियान की समिट के अंदर जो चाइना के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने बोला कि पहली बात चाइना डजेंट सीक हेगेमनी, ये हेगेमनी का मतलब होता है कि कंट्रोल नहीं करना चाहता कि साउथ, अगर आप देखेंगे साउथ ईस्ट एशियन जो नेशन है यहाँ पर ज्योग्राफिकली इस एरिया पर कंट्रोल नहीं करना चाहता, लेकिन इसके ठीक नीचे जो फिलीपींस के प्रेसिडेंट है उन्होंने बोला कि भाई साउथ चाइना सी के अंदर आपके जो एक्शन है उसका क्रिटिसिज्म होना चाहिए, उसको लेकर जो आप ये चीज़ें बोल रहे हैं ये बोलने के लिए बहुत अच्छी है लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है, वो सारी चीज़ें एक तरीके से देखने को मिलेगी। फिलीपींस और चाइना के बीच में साउथ चाइना सी को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट है। साउथ चाइना सी को लेकर चाइना क्लेम करता है कि ये पूरा का पूरा एरिया ही हमारा है, लेकिन फिलीपींस ये बोलता है कि अगर आप देखेंगे एक इम्पोर्टेंट 1982 का एग्रीमेंट है, United Nation Convention on sea on sea, right, उसको लेकर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इन्होंने आपका जो रूल है या आप एक तरीके से जो क्लेम करते हैं वो सही नहीं है। 2016 में भी 1982 का जो कन्वेंशन उसके अकॉर्डिंग जजमेंट आई थी हेग आर्बिट्रेशन की, उन्होंने आपके क्लेम को जो है डिक्लाइन किया था। तो उसके बाद कैसे आप क्लेम कर सकते हैं कि ये एरिया जो आपके एरिया के अंदर आता है या एक तरीके से आप इस पर क्लेम करते हैं। इनके अलावा अगर आप देखेंगे आसियान समिट में हुआ क्या है, आसियान समिट में पहले तो क्योंकि म्यांमार के जो में मिलिट्री इस टाइम पे रूल है वहाँ पर जनता रूल करते हैं और military ruler general Min Aung Hlaing इन्होंने अपने पार्टिसिपेशन नहीं भेजा, यानी आसियान में म्यांमार इस बार नहीं था। दूसरा, आसियान को लेकर अगर हम देखेंगे तो ASEAN member Malaysia, Vietnam, Brunei और फिलीपींस ये क्लेम करते हैं कि साउथ चाइना सी में जो आर्टिफिशियल नाइन डैश लाइन नज़र आती कभी कभी, चाइना क्लेम करता है कि भाई ये हमारा है, राइट। और रिसेंट में एक इशू भी हुआ था फिलीपींस और चाइना के बीच में, और नीचे इन्होंने इवन ये भी बोला गया कि कोई भी अगर कंट्री 2016 में आर्बिट्रेशन को रिजेक्ट करते हुए जो चाइना के फॉरेन मिनिस्ट्री के जो स्पोक्स पर्सन उन्होंने बोला territorial sovereignty and maritime rights and interest in the South China Sea are backed by sufficient historical and legal basis. अगर कोई अटैम्प्ट करेगा चाइना की सोवरेनिटी को और इंटरेस्ट को नुकसान पहुंचाने का, वो सफल नहीं होगा, यानी एक वार्निंग भी देते हैं। और क्योंकि फिलीपींस के अगर पर्सपेक्टिव में देखें तो 2021 में अभी कुछ दिनों पहले भी यहाँ पर एक बोट को लेकर इश्यू हुआ था दोनों के बीच में। हालांकि एंड में चाइना ने ये बोला है कि हम लोग फिलीपींस और चाइना जो है एक तरीके से क्लोज कम्युनिकेशन में चीज़ों को डिस्कशन कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर श्रीलंका के अंदर जो इश्यू लगातार बना हुआ है एक तरीके से एग्रीकल्चर फर्टिलाइज़र को लेकर, तो अभी यहाँ पर फिर से ये बोला गया कि no change, it is only the green agriculture. Sri Lanka के अंदर केवल ग्रीन एग्रीकल्चर पर बात होगी। और केमिकल फर्टिलाइज़र को लेकर श्रीलंका और चाइना के बीच में एक इशू है, क्योंकि चाइना से कंसाइनमेंट आना था, राइट, उसको कैंसिल कर दिया, इसकी वजह से दोनों के बीच में डिस्प्यूट भी है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया ने फाइनली साइन किया यूएस और यूके के साथ ओकस पैक्ट का जो फॉर्मल प्रोसीजर है या डॉक्यूमेंटेशन है वो स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें यूएस जो ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर सबमरीन देने वाला है। ये इंपॉर्टेंट एक कंक्लूडेड न्यूज़ अगर आप देखेंगे, आज भी 12 नंबर पे जो बिजनेस है वहाँ पर स्टेटिक्स दिए गए हैं, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से नहीं है, तो इसलिए वो पेज हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। तो आज के इस the Hindu analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।